आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ अपने आई लेसेज को घना और लंबा कैसे बने हैं सो लेट्स स्टार्ट दा वीडियो सो गाइज इसके लिए हमें फॉलो करने पड़ेंगे टू स्टेप्स जो अभी मैं आपको करके दिखाऊंगी सो अपने फर्स्ट स्टेप में मैं अपने आई लेसेज को थोड़ा थोड़ा इस सीजर की हैज से कट करूंगी सो अपने आपको करने लेटेपने लेटी आपको कर दोड़ा इस से काटी से लेटावा थोड़ा रिए ज बखेज़ कर दो जा सकता है मैंने अपने आईलेसेज को कट कर लिया है इसे क्या होता है हमारे आईलेसेज एक बराबर बिलकुल जो फेक आईलेसेज होते हैं उसकी तरह बढ़ते हैं और बिलकुल घहने होते हैं इसके बाद हमारा सेकेंड इस्टेप है उसमें मैं यूज करूँगी कोकोनट ओल तो इस बॉल में मैंने कोकोनट ओल ले लिया है अपना आईलेसेज कट करने के बाद ये सेकेंडर स्टेप में अपने आईलेसेज पे अपलाई करूंगी ये हमारे आईलेसेज को बढ़ने में बहुत ज्यादा हेल्प करेगा इससे हमारे आईलेसेज बहुत जल्दी ग्रोप होंगे और घने भी होंगे तो इस तरह से आपको अपने फिंगर टिप से अपने आइल एसेस पर यह कोपनाट अप्लाई करना है जो हमारा सेकंड एस्टेप है यानि यह और लगाने वाला जो एस्टेप है यह एस्टेप आपको रेगुलर यूज करना है रेगुलर आपको सोने से पहले अपने आइल एसेस पर यह कोपनाट टोयल अप्लाई करना और इसको उपर की तरफ ऐसे अपने फिंगर टिप से अप्लाई करते हुए अच्छे से मसाज करना है इसका इस process को आपको daily करना है इससे क्या होगा आपके eye lashes जो है वो बहुत जल्दी बढ़ जाएंगे और बहुत जादा घने हो जाएंगे और जैसा कि मैंने इसको trim किया था इससे क्या होगा हमारे eye lashes जो है वो बिल्कुल एक बराबर जैसे कि fake eye lashes होते है उसकी तरह दिखेंगे So guys, if you like this video then give us a thumbs up and also subscribe to my channel for more such natural remedies from me See you in my next video, till then bye bye, take care, have a good day